Welcome to my channel. और आज मैं बनाने वाली हूँ mango pancake. तो मैंने चीज़ें क्या क्या ली हैं, बेहद सिंपल चीज़ें ली हैं जो हर एक घर में रहती हैं। mango pulp लिया है, आटा लिया है, चीनी ली है, elaichi powder लिया है और थोड़ा सा नारियल बूरा यानी कि desicated coconut लिया है और baking Powder है। और मैं दूध का गिलास नहीं बता पाई आपको, तो मैंने लिख दिया है कि milk मैंने 200 ml लिया है। तो बैटर बनाना स्टार्ट करते हैं। और बैटर बनाने के लिए बोल में मैंने आटा डाल दिया है। और आटा मैंने कौन सा लिया है, सिंपल वही आटा जिसकी आप घर पे रोटियां बनाते हो, तो आप बेफिक्र रहिए, मैं मैदा यूज़ नहीं कर रही हूँ। और आटा लिया है मैंने 150 ग्राम, उतना ही mango pulp भी लिया है 150 ग्राम, मतलब दोनों ही चीज़ें सेम क्वांटिटी में ली हैं। और दूध लिया है मैंने 200 ml, क्योंकि इससे बैटर तो बन नहीं पाएगा mango pulp से, तो हमें दूध तो यूज़ करना ही पड़ेगा। और दूध हम थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे इसमें, एक साथ पूरा गिलास नहीं डाल देना है। तो जितनी हमें बैटर बनाने के लिए ज़रूरत पड़ेगी, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा दूध हम ऐड करते जाएंगे। तो थोड़ा सा दूध हमने पहले डाल दिया है, हालांकि ये पूरा तो नहीं हैगा, फिर भी थोड़ा सा डाला है। और मैंने जो powder sugar थी वो डाल दी है, वो मैंने 50 ग्राम ली थी। और यह है desicated coconut, ये भी डाल दिया है, ये है 3 टेबलस्पून। और अब मैं डालने वाली elaichi powder, ये है 4 इलायचियों के जो दाने होते हैं ना, उसको क्रश करके बनाया है। तो बस अब हमारा बैटर बनना शुरू हो रहा है। थोड़ा थोड़ा दूध हम यूज़ करते जाएंगे, क्योंकि जो बैटर है ना उसके हिसाब से डालेंगे। बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए बैटर, बहुत ही ज़्यादा घना भी नहीं रहना चाहिए कि वो उसका हम उसके जो pancake है वो बना ही नहीं पाए। हल्की सी रनिंग कंसिस्टेंसी तो होनी ही चाहिए। तो फेंटते फेंटते ही पता चलता है कि किस तरीके का बैटर बन रहा है। ये देखिए आप, मतलब थोड़ा बहुत तो तैयार होने ही वाला है, थोड़ी सी दूध की और ज़रूरत पड़ेगी। और जो baking Powder लिया है वो हम अभी नहीं डाल रहे हैं, क्योंकि अभी हमने डाला नहीं है, उसे डालेंगे हम सबसे बाद में, जब बैटर तैयार हो जाएगा तो उस वक्त डालेंगे उसे। तो बैटर ऑलमोस्ट तैयार हो ही गया है। तो देखिए आप, मतलब अच्छी कंसिस्टेंसी बन गई है। तो अब हम डाल देते हैं इसमें baking Powder. और मैंने baking Powder कितना लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं लिया है, हाफ टी स्पून लिया है। और वो इसलिए लिया है ताकि जो pancake है ना वो थोड़े सॉफ्ट बने, अंदर से थोड़े फ्लफ़ी बने, इसलिए baking Powder यूज़ कर रही हूँ। और baking Powder डालने के बाद भी हमें 15 से 20 सेकंड तक इसे अच्छे से फेंटना है। वो इस वजह से कि जो बैटर है हमारा उसमें हर एक, मतलब पूरे के पूरे बैटर में जो baking Powder है वो अच्छे से मिल जाए। ऐसे नहीं है कि हमने एक जगह डाला और ऐसे ही रख दिया तो वो एक ही जगह पे रहेगा, वैसे नहीं करना है, इसे अच्छे से फेंट लेना है। और देखिए बहुत अच्छा बैटर बन चुका है हमारा, और कलर भी बहुत अच्छा है। वो इसलिए क्योंकि mango pulp था ना, उसका हल्का सा येलोइश कलर ये दे रहा है इसमें।
तो बस अब हम बनाना स्टार्ट करेंगे। और मैंने आपसे ये लास्ट वीडियो बनाया था ना मैंने, जिसमें banana pancake बनाए थे और banana appam भी बनाए थे एक ही वीडियो में। तो उस वक्त मैंने आपसे कहा था कि जो हम इस तरीके के pancake वगैरह बनाते हैं ना, तो अगर नॉन स्टिक पैन पे बनाएं तो उससे ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि उस पर जलता नहीं है ना, और अगर आप ऑयल नहीं भी यूज़ करोगे तो भी अच्छे से निकलते हैं। तो देखिए बैटर तैयार हो चुका है और मैंने जो पैन था वो भी गैस पे रख दिया है गर्म होने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं फटाफट से बनाना। और मैंने जो pancake बनाया है ना उसके लिए मैं देसी घी यूज़ कर रही हूँ। कुछ लोग बटर यूज़ करते हैं, कुछ ऑयल यूज़ करते हैं, कुछ कुछ भी नहीं यूज़ करते जिन्हें नहीं पसंद है। तो देखिए मैंने इस पर एक कच्ची जो होती है ना वो पूरी डाल दी है और इसका जो बैटर था बहुत अच्छा बना है, तो अच्छे से फैल गया है, मतलब अच्छी शेप ले ली है इसने। और अब इस पर हल्के हल्के बबल्स आना स्टार्ट होंगे ना तो हमें पता चल जाएगा कि अब इसे पलटने का वक्त आ गया, मतलब ये एक साइड से पक चुका है। जो थोड़ा बहुत इधर उधर घी है ना तो वो भी हमें साइड साइड से इकट्ठा करके इसके आसपास डाल देंगे। तो हम इसे पलट लेंगे और फिर आप 2-3 बार मतलब अच्छे से सेक लोगे, यानी कि आपको लगेगा कि पक चुका है, कच्चा नहीं है, तो बस इसे निकाल लेना है। तो मैं एक बार इसे पलट चुकी हूँ और थोड़ा सा इस पर देसी घी लगा लूँगी, क्योंकि खाने में तो बिना देसी घी के आप लगा खाओगे तो भी अच्छे लगते हैं, लगा कर खाओगे तो भी अच्छे लगते हैं, लेकिन मुझे अच्छा लगता है खूब सारा घी लगा कर पकाना, तो मैं इस वजह से घी लगा रही हूँ। और इसे थोड़ा सा हल्के हल्के प्रेस कर रही हूँ ताकि मतलब अच्छे से सिक जाए और दोनों ही साइड से, क्योंकि अक्सर लगा रहता है ना कि कहीं कच्चा ना रह जाए। वैसे कच्चा नहीं रहेगा क्योंकि इस पर जो हमने गैस की आंच रखी है वो मीडियम रखी है और स्लो टू मीडियम रखी है, हाई नहीं रखी है। तो देखिए हमारा pancake तैयार हो चुका है और खाने के लिए तैयार है। तो बस अब नेक्स्ट pancake बनाते हैं। आप देखिए मतलब बैटर बहुत अच्छा बना है, इनकी शेप अपने आप ही शेप ले रहा है ये pancake, थोड़े से ही फैलाने की ज़रूरत पड़ रही है और अच्छी शेप आ रही है इसकी। और लास्ट टाइम मैंने वीडियो बनाया था ना, जो banana pancake बनाया था, तो मैंने जो बैटर डाला था उसे जब पलटा था ना तो उसे बहुत ज़ोर से पलट दिया था, तो जो बैटर था वो इधर उधर निकल गया था थोड़ा। उसी वक्त मैंने आपसे कहा था कि जब pancake को पलटो तो थोड़ा हल्के से पलटो ताकि जो बैटर है इसका इधर उधर ना निकल जाए। और बस जब इस पे बबल्स आना शुरू हो जाएं तो सोच लो कि इसको पलटने का वक्त आ गया है, मतलब ये एक साइड से सिक चुका है। और pancake खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। जो banana pancake बनाया था ना हमने लास्ट टाइम, और उसकी जो हर एक बाइट में बनाना का बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा था। तो आज देखते हैं कि mango pancake के क्या हाल होते हैं। और ये लीजिए, ये भी सिक चुका है। मतलब आप अपने हिसाब से अगर आपको लगता है कि कच्चा नहीं रह जाए तो उस हिसाब से आप 2-3 बार इसे अच्छे से पलट कर सेक लीजिए। तो ये लीजिए दूसरा भी तैयार है। इसी तरीके से सारे pancake आपने सेक लेने हैं।
और शेप का तो अपना है और बैटर का भी अपना अपना तरीका है। हर एक इंसान कुछ बैटर थोड़ा सा पतला कर देते हैं, कुछ और भी घना कर देते हैं, कुछ pancake थोड़े बड़े साइज़ के बनाते हैं, कुछ छोटे साइज़ के बनाते हैं। तो मैंने ठीक से बहुत बड़े भी नहीं, बहुत छोटे भी नहीं, मीडियम साइज़ के बनाए हैं। तो देखिए बबल्स आ गए हैं, मतलब आपको इसे पलटना ही, पक चुका है, एक साइड से सिक चुका है। तो ये देखिए, बस अब इस पर हल्का सा घी लगाओ और पलट दो दूसरी तरफ से। यानी कि आपको लगना, अगर आपको लगे कि कच्चा है तो आप अपने तरीके से 2-3 बार पलट कर सेक लें इसे। वैसे कच्चा तो नहीं रहना चाहिए ये, क्योंकि मीडियम फ्लेम पे पक रहा है ये। और बस इसी तरीके से हमारे सारे pancake बनकर रेडी हैं। अब बारी आती है हमारी थोड़ी सी इनको गार्निशिंग करने की। तो हमने गार्निश किया है इसे हल्की सी, थोड़ा तो पहले मैंगो के पीसेस रख लिए हैं और जो हनी है उससे हम इसे गार्निश करेंगे। और खाने के लिए तो हनी हो, जैम हो, बटर हो, हर एक चीज़ के साथ टेस्टी लगता है। और रिव्यू में यही कहूँगी कि जो pancake है ना, इसे गरम गरम खाएं आप, ठंडा ना खाएं, क्योंकि अगर आप इसे गर्म करके खाते हो तो जो हर एक चीज़ का टेस्ट है ना वो उभर कर आता है और खाने में भी टेस्टी लगता है, हर एक बाइट में टेस्ट आता है। तो बस यही था आज का मेरा वीडियो। अगर आपको पसंद आए, वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करें और अपना ख्याल रखें। वैसे कोरोना का तो आप जानते ही हो केसेस का क्या सीन है, तो अपना ख्याल खुद रखें और thanks for watching.